Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका आज के short video on how to attempt CSE Pre, मतलब UPSC Pre के एग्जाम को कैसे अटेम्प्ट किया जाए। कई बार देखने में आया है कि कैंडिडेट्स को आंसर आने के बावजूद अटेम्प्ट करने की स्ट्रेटेजी ठीक ना होने की वजह से आंसर्स आते हुए भी या ज्यादा अटेम्प्ट करने की वजह से, कई बार कम अटेम्प्ट करने की वजह से, नेगेटिव मार्किंग की वजह से, आंसर शीट फिल ना कर पाने की वजह से कई बार काफी नुकसान उठाना पड़ता है दोस्तों। तो जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है अपने दोनों अटेम्प्ट्स का, जिसमें फर्स्ट अटेम्प्ट में रफली 141 मार्क्स और सेकंड अटेम्प्ट में रफली 130 मार्क्स, उसको मैं अगले 4 या 5 मिनट में आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले तो आप काम माइंड से बेसिकली एग्जाम हॉल में बैठें, क्योंकि जो भी आपको पढ़ना था वो आप एग्जाम के दिन से पहले पढ़ चुके होंगे। मुझे लगता है एग्जाम के दिन ज्यादा पैनिक होने से या वहां पर किताबें ले जाने से और last minute basically rote learning की कोशिश करने से भी मुझे नहीं लगता बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा दोस्तों। तो एक तो आपका माइंड एकदम शांत होना चाहिए, काम होना चाहिए, कॉम्पोज्ड होना चाहिए। पॉइंट नंबर 2, जब आप एग्जाम हॉल में जाएं, पेपर आपको बेसिकली सर्व किया जाए तो शुरू के 10 या 15 मिनट आप सिर्फ पेपर को एनालाइज करने में लगाएं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ये गलती कर बैठते हैं कि जैसे ही पेपर आता है they immediately pounce on the paper, मतलब आप इमीडिएटली जंप कर जाते हैं बेसिकली आंसर अटेम्प्ट करने में विदाउट एनालाइजिंग कि पेपर का स्टैंडर्ड कैसा है। पेपर हो सकता है काफी टफ हो, पेपर हो सकता है मीडियम टाइप का हो, या पेपर हो सकता है काफी ईजी हो। ये एनालिसिस इसलिए जरूरी है क्योंकि एनालिसिस आपकी हेल्प करेगा कि कितने बेसिकली क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना एक ऑप्टिमम लेवल हो सकता है। अगर आपको लगता है पेपर काफी इजी है तो मुझे लगता है कि 85 से 90 या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे एक अच्छा अटेम्प्ट हो सकता है। अगर पेपर मान लीजिए मीडियम लेवल का है तो मुझे लगता है 80 टू 85 एक बैलेंस्ड अप्रोच हो सकता है। और अगर पेपर टफ है तो मुझे लगता है 80 प्लस माइनस एक अच्छा नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो सकता है अटेम्प्ट करने के लिए, क्योंकि अगर पेपर टफ है तो कट ऑफ ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगी। लाइक आप पिछले साल का सीएसई देखिए जिसका इस बार बेसिकली रिजल्ट आया है, तो कट ऑफ काफी नीचे देखने को मिली है। वहीं आप 2016 का देख लें, 17 का बेसिकली देख लें तो कट ऑफ 116 एंड 105 के आसपास बेसिकली रही। इसका मतलब पेपर इजी था तो आपको थोड़ा ज्यादा अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा। किस तरीके से आप ये डिसाइड करेंगे कि पेपर किस टाइप का है, उसके लिए आप सरसरी निगाह से पूरे क्वेश्चन पेपर को शुरू के 10 मिनट आप फटाफट एक बार देखिए कि कौन-कौन से वो रफली क्वेश्चंस हैं या किस-किस बेसिकली सेक्टर या सेक्शन या बेसिकली सब्जेक्ट से ज्यादातर क्वेश्चंस हैं। हो सकता है आप उसमें पहले से कंफर्टेबल हो। और एक जब आपका 10 या 15 मिनट पेपर को एनालाइज करने के बाद एक आपका व्यू पॉइंट बन जाए कि पेपर इस टाइप का रफली है, इन तीनों कैटेगरीज में से इजी, मीडियम या हार्ड, और उसके हिसाब से फिर आप अटेम्प्ट करना शुरू कर दें। तो यह हो गया पॉइंट नंबर टू कि analyse the question paper before starting to attempt it, क्योंकि प्री में टाइम की कमी नहीं होती, तो आप शुरू के पहले मिनट से ही आंसर करना शुरू कर दें, बिल्कुल भी इसकी जरूरत नहीं है। माइंड आप हमेशा बिल्कुल काम रखें, क्योंकि जब तक आपका माइंड काम नहीं होगा, जो आंसर आपको आ रहे होंगे वो भी शायद आप अटेम्प्ट ना कर पाए। पॉइंट नंबर थ्री, पहले कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। कई लोगों की स्ट्रैटेजी होती है कि जैसे जैसे क्वेश्चन आता जाए उसको वैसे वैसे अटेम्प्ट किया जाए। मेरा तो लाइफ टाइम का एक्सपीरियंस है, मुझे लगता है कि जो क्वेश्चन आपको शुरुआत में फर्स्ट अटेम्प्ट में आ जाए उनको पहले आप अटेम्प्ट करिए, मतलब कई राउंड्स में क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करिए। आप क्वेश्चन नंबर वन पढ़ेंगे, आपको लगता है नहीं आता, सर्कल करिए कि इसको बाद में रिविजिट करूंगा। क्वेश्चन नंबर टू पे गए, आपको लगता है डायरेक्ट आंसर आपको आता है, इमीडिएटली अटेम्प्ट करिए। क्वेश्चन नंबर थ्री डायरेक्टली आता है, इमीडिएटली अटेम्प्ट करिए। क्वेश्चन नंबर फोर मान लीजिए नहीं आता है तो उसको आप सर्कल कर लीजिए कि बाद में देखा जाए। क्वेश्चन नंबर फाइव आपको लगता है कि आता तो है लेकिन I am not hundred percent sure, तो उसको बिल्कुल अटेम्प्ट करिए और उस पर कुछ ऐसा एक अपना पर्टिकुलर मार्क लगा दीजिए कि आप जब सारे अटेम्प्ट करने के बाद वापस से क्वेश्चन पेपर को देखने लगे तो आपको क्लियर हो जाए कि ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मैंने डायरेक्टली अटेम्प्ट कर दिए and I have hundred percent confidence of them. ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मुझे बिल्कुल नहीं आते थे, इनको मुझे बहुत केयरफुली करना पड़ेगा। और ये थर्ड कैटेगरी ऑफ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मुझे आते तो थे लेकिन हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस नहीं है, इस वजह से अगर टाइम मिला लास्ट में तो एक बार इनको मैं रिविजिट कर लूं दोस्तों। तो इस तरीके से हो सकता है मान लीजिए हंड्रेड क्वेश्चंस हैं तो फर्स्ट राउंड में सिर्फ उन्हीं को अटेम्प्ट करिए जो आपको डायरेक्टली स्ट्रेट अवे आते हों, और ऐसे हो सकता है फोर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चंस ऐसे हों जो आपको स्ट्रेट अवे आते हों। तो जब आप वो फोर्टी फिफ्टी अटेम्प्ट कर चुके हैं तो सबसे पहले लास्ट तक वेट किए बिना उन फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस को आप ओएमआर शीट में मार्क कर लीजिए। बहुत लोगों को देखा है, बहुत कोलीग्स को देखा है, एक्सपीरियंस रहा है हर अटेम्प्ट का कि कई बार आप आंसर शीट में तो बेसिकली टिक कर लेते हैं या क्वेश्चन पेपर में तो टिक कर लेते हैं, लेकिन ओएमआर भरना बेसिकली आप भूल जाते हैं, इस बेसिकली होप में कि पहले मैं सारे अटेम्प्ट कर लूं और लास्ट में ओएमआर शीट भरूंगा, और कई बार ओएमआर शीट भरना छूट जाता है। तो इससे अच्छा है आप बैग में डालते जाइए। फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस में हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस था, अटेम्प्ट कर लिए, टिक लगा लिया क्वेश्चन पेपर पे, इमीडिएटली उनको ओएमआर शीट में उतार लीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट बेसिकली ट्वेंटी क्वेश्चंस या थर्टी क्वेश्चंस हो सकते हैं जो फिफ्टी फिफ्टी आपको पूरा कॉन्फिडेंस ना हो, तो उनको आपने पहले से बेसिकली मार्क कर रखा है।
तो उनको एक बार फट से रिविजिट कर लीजिए और जिस जिसमें आप 100% कॉन्फिडेंस हैं, कॉन्फिडेंट हैं, उनको आप फटाफट मार्क करके उनको भी ओएमआर शीट में कन्वर्ट कर लीजिए। तो मुझे लगता है इस तरीके से विद इन टाइम, टाइम रहते हुए 60-70 क्वेश्चंस को आप ऑलरेडी ओएमआर में बेसिकली सिक्योर कर चुके होंगे। फिर लास्ट में आप अटेम्प्ट करिए उन क्वेश्चंस को जो क्वेश्चंस आपको बिल्कुल नहीं आ रहे हों, जिनमें आपको दिमाग लगाना पड़ रहा हो, सोचना पड़ रहा हो, उन क्वेश्चंस को लास्ट के लिए बचा के रखिए। और फिर लास्ट में आप उसी बेसिस पे कि किस टाइप का क्वेश्चन पेपर हो सकता है, इजी है, मीडियम है, हार्ड है, कितना अटेम्प्ट करना है, कितना रिस्क लेना है, ये उस फैक्टर के बाद आप डिसाइड कर सकते हैं। मतलब जो आपको डायरेक्ट आते थे वो तो आपको अटेम्प्ट करने ही है, जो 50-50% था उसको भी आप रिविजिट करके सिक्योर कर चुके हैं। अब लास्ट के 15-20 क्वेश्चंस में हमेशा एक खींचातानी होती है कि आप इसमें से कितने अटेम्प्ट करें, कितना रिस्क लें, नेगेटिव तो नहीं हो जाएगा, क्या जरूरी है इतनी रिस्क लेना। तो क्वेश्चन पेपर का आप शुरू में जब एनालिसिस कर चुके होंगे उसके डिफिकल्टी लेवल का, तो वो डिसीजन लेना मुझे लगता है आपके लिए आसान होगा दोस्तों। ओएमआर शीट को हर राउंड के बाद आप भरिए। सबसे पहला राउंड सबसे easy questions, direct questions, question paper में टिक लगाया ऑप्शन को, जब 40-50 क्वेश्चन सारे इकट्ठे हो गए, 100 क्वेश्चन तक आप पहुंच गए, फट से ओएमआर शीट भरिए। सेकंड राउंड जो डाउटफुल बेसिकली थे उनमें से जैसे ही आपने रिविजिट किया एक राउंड, उनको सिक्योर कर लीजिए। अब आपका लास्ट राउंड बच गया जो ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं जिनका आपको 100% कॉन्फिडेंस नहीं है, तो उनको लास्ट में माथा पच्ची के बाद आप ओएमआर शीट में भरिए दोस्तों। सेम स्ट्रैटेजी आपके जीएस के पेपर में होगी और सेम स्ट्रैटेजी मुझे लगता है सीसैट के पेपर में भी, कि अगर मान लीजिए आपको मैथ्स से इश्यू है तो सबसे पहले आप इंग्लिश और कॉम्प्रिहेंशन और लॉजिकल एनालिसिस को बेसिकली अटेम्प्ट करिए। जिस भी सेक्शन से आप ज्यादा कंफर्टेबल है सबसे पहले उसको अटेम्प्ट करिए, ओएमआर शीट में भरिए, सिक्योर करिए। उसके बाद नेक्स्ट डिफिकल्ट लेवल लीजिए या नेक्स्ट डिफिकल्ट सेक्शन लीजिए या next difficult set of questions लीजिए, उनको अटेम्प्ट करिए, ओएमआर शीट में सिक्योर करिए। और लास्ट में सबसे मुश्किल सवाल, सबसे चैलेंजिंग सवाल, उनको बेसिकली अपने लिए बचा के रखिए दोस्तों, क्योंकि जो चैलेंजिंग सवाल होंगे, मुश्किल सवाल होंगे, उसमें हो सकता है कि आप एक कैलकुलेटेड गैस लें, हो सकता है आप एलिमिनेशन से उनको अटेम्प्ट करना चाहें कि हो सकता है ये दो आंसर्स तो नहीं है लेकिन अगले दो आंसर्स में से कोई एक हो सकता है, ये मोस्ट प्रोबेबल बेसिकली आंसर है, तो टिक लगा दिया। तो आपने देखा कि फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड के बाद मेरे 75 क्वेश्चन सिक्योर हो गए। अब मुझे सिर्फ 10-12 क्वेश्चन ही बेसिकली करने हैं ताकि मैं एक कंफर्ट जोन में पहुंच जाऊं। अगर आप इस तरीके से नहीं करेंगे और जैसे जैसे सीरियल वाइज क्वेश्चन आते गए उनको अटेम्प्ट करने की कोशिश करते रहेंगे, हो सकता है दो क्वेश्चन आसान हो, उसके बाद दो क्वेश्चन बहुत टफ हो, उन दो क्वेश्चंस में आप अटक जाएं, उसमें टाइम वेस्ट कर दें, अपना मूड खराब कर लें, डीमोटिवेट हो जाएं, और उसके बाद के जो आसान क्वेश्चंस थे जो आप फ्रेश माइंड से फटाफट कर सकते थे वो भी शायद आप इतना एफिशिएंटली ना कर पाए दोस्तों। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों ये चार पांच बेसिक टिप्स कि पहले एग्जाम हॉल से पहले पैनिक नहीं होना है। जब साल भर की पढ़ाई आपको इतना प्रिपेयर नहीं कर पाई या प्रिपेयर कर पाई तो अगले दो घंटे की पढ़ाई बहुत ज्यादा डिफरेंस मुझे नहीं लगता क्रिएट करेगी। पॉइंट नंबर वन, काम माइंड से जाइए और उसके अलावा शुरू के दस पंद्रह मिनट आराम से take a deep breath. Room में आसपास देखिए लोगों का क्या रिएक्शन है, पेपर को पलटिए, सेक्शंस देखिए, क्या डिफिकल्टी लेवल हो सकता है, आप खुद समझ जाएंगे किस कैटेगरी में फॉल करता है, रफली कितना मुझे अटेम्प्ट करना ठीक रहेगा। इजी है तो नाइंटी प्लस, अगर मीडियम लेवल है तो एटी फाइव टू नाइंटी के रेंज में, और अगर इजी है तो एटी टू एटी फाइव मुझे लगता है कंफर्ट लेवल, एक कंफर्ट जोन हो सकता है। उसके बाद अटेम्प्ट करना शुरू करिए, जो सबसे आसान है, सबसे पहले हंड्रेड बेसिकली क्वेश्चन तक चले गए, जितने इजीली अटेम्प्ट हुए ओ एम आर में फिल करिए। सेकेंड राउंड जो डाउटफुल केस थे उनको रिविजिट किया, उन पे कॉन्फिडेंस डेवलप किया, उनको बेसिकली ओ एम आर में सिक्योर किया। और लास्ट राउंड जो सबसे मुश्किल सवाल जिनमें आपको डिफिकल्टी लगती है, चैलेंज लगता है, उनको सिक्योर करेंगे और लास्ट राउंड में उनको बेसिकली आप फिल करेंगे कैलकुलेटेड रिस्क टेकिंग अप्रोच के तहत। मुझे उम्मीद है दोस्तों सभी कैंडिडेट्स को ये शॉर्ट वीडियो किसी ना किसी तरीके से अपने प्री के पेपर को अटेम्प्ट करने में हेल्प करेगा। All the very best to all the candidates who are appearing for Civil Services Examination 2021 Pre. Jai Hind, Jai Bharat.